Viruses होते हैं वो केवल डीएनए और प्रोटीन के ही बने होते हैं। वायरस के पास प्योर सेलुलर स्ट्रक्चर नहीं होता है। एप्लीकेशन का प्रोसेस Bacteriophage का दो तरीके का। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर स्वागत है आपके अपने प्यारे चैनल PWT में। साथियों, आज हम लोग बात करने वाले हैं Bacteriophage के बारे में। Bacteriophage जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट Topic है, चाहे आप bsc में हो चाहे msc में हो और इलेवन ट्वेल्थ में भी। तो चलिए देखते हैं Bacteriophage क्या होता है। देखिए, कई बार क्या होता है कि Bacteriophage को कई बच्चे ये समझ लेते हैं कि कोई bacteria होगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए, आपको पता चल जाएगा कि Bacteriophage कोई bacteria नहीं होता है। ठीक है, तो क्या होता है, तो देखिए जो Bacteriophage है उसमें बैक्टीरियो यानी कि bacteria से रिलेटेड कुछ ना कुछ तो बात होगी, तो हमें समझ के Topic को पढ़ना है। तो Bacteriophage का मतलब बैक्टीरियो यानी bacteria ही होगा कोई, और phage का मतलब होता है टू ईट। ठीक है, जो कोई भी bacteria को खा जाता है, bacteria को खाने का मतलब क्या है, उसमें कोई इन्फेक्शन हो रहा है तभी तो उसका जो नंबर है वो कम हो रहा है, उसका ग्रोथ कम हो रहा है, तो उस, उससे हम लोग कहते हैं कि भाई कोई है जो कि bacteria को क्या कर रहा है, phages। ठीक है, phage मतलब टू ईट होता है। तो Bacteriophage को ऐसे साइंटिस्टों ने बताया कि क्या बताया कि Bacteriophage जो होते हैं वो क्या होते हैं, Eater of bacteria. जी हाँ, Eater of bacteria. और ये होते क्या हैं, phages जो होते हैं वो एक्चुअली viruses होते हैं। और वायरस और bacteria में ये अंतर होता है कि जो bacteria है वो वायरस के कंपेयर में बड़ा होता है, लार्ज होता है, और वायरस जो है वो लिविंग बींग्स नहीं है, वो लिविंग और नॉन लिविंग दोनों कंडीशन में पाया जाता है। मतलब, मतलब ये कि जो वायरस होता है वो होस्ट सेल के बाहर तो नॉन लिविंग एक्टिविटीज को करता है, लेकिन जैसे ही होस्ट सेल के अंदर जाता है तो वो लिविंग एंटाइटी शो करने लगता है, यानी वो उस होस्ट के सेल के अंदर जो मैकेनिज्म हो रहा है उस पर क्या करता है, कंट्रोल पा लेता है। तो जब कंट्रोल पा लेता है तो वो जो bacterial cell है, जैसे मान लीजिए Bacteriophage हम लोग पढ़ रहे हैं, तो bacterial cell पे क्या करता है, कंट्रोल कर लेता है, हाईजेक कर लेता है उसके मशीन, जो भी उसके, अ, मैकेनिज्म जो प्रोटीन सिंथेसिस वगैरह होते हैं उसको वो अपने लिए क्या करता है, बनवाने लगता है उससे। तो इसीलिए bacterial cell जो होता है वो धीरे डेड कर जाता है। ठीक है, यानी ग्रोथ उसमें, भाई आप ही को अगर भोजन ना मिले तो आप क्या होते हैं, आपके सेल क्या होंगे, डैमेज होने लगेंगे। और ऐसा समय आएगा कि कई बार आपने सुना होगा कि भुखमरी के कारण कोई मर जाता है। तो क्या होता है एक्चुअल में, भाई सेल को एनर्जी नहीं मिल रहा है तो वो डेड हो गया, क्योंकि हम लोग तो मल्टी सेलुलर हैं। ठीक है, तो ऐसे ही bacteria जो होते हैं वो भी सेलुलर होते हैं।
हुआ क्या कि जो bacteriophage है वो वायरस है, ठीक है, और किसमें इन्फेक्शन काज करता है, bacteria में, तो इसलिए bacteriophage हो गया। इसको कई जगहों पे फाजेस के नाम से या फेज नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो अगर ये आपको कहीं भी ये लाइन आपको दिखाई दे जो लिखा हुआ है, तो आप समझ लीजिए कि वहां पे bacteriophage की ही बात हो रही है। अब इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है या इसको किसने डिस्कवर किया, इन सभी के बारे में हम लोग आगे देख रहे हैं। तो bacteriophage जो है वो डिस्कवर किसके द्वारा किया गया था, Frederick, Frederick F W Twort के द्वारा, ठीक है। फ्रेडरिक William Twort है, तो एफ डब्ल्यू कई बुकों पर दिया है, तो एफ डब्ल्यू Twort कब, 1915 में, 1915 में। और 1917 में Felix Hubert d'Herelle ने क्या किया था, देखिए आप लोग कई बार इसको कुल-, कुछ लोग कहते हैं डी हेरल, ठीक है। तो जो सही प्रोनाउंसिएशन है वो ये है कि फेलिक्स ह्यूबर्ट डेरल, ठीक है, डेरल, यहाँ पे आपको हेरल नहीं कहना है, डेरल के लिए, ठीक है। और जो bacteriophage नाम दिया गया वो दिया गया इन्हीं के द्वारा। कई बुकों पे केवल एफ डी हेरल कहते हैं ना, एफ डेरल कई बुकों पे लिखा रहता है, तो उसका नाम क्या है, फेलिक्स है, ठीक है। तो bacteriophage का जो, अ, टर्म है वो किसके द्वारा टॉइन, अ, जो टर्म है वो कॉइन किया गया फेलिक्स ह्यूबर्ट डेरल के द्वारा। आगे बढ़ते हैं, तो जो bacteriophage है वो जब, यानी कि when viruses introduce no growth of bacteria, जब इस वायरस को यानी जो bacteriophage हम कह रहे हैं उसको जब bacteria, अ, जो कॉलोनी है वहां पे इंट्रोड्यूस कराया गया, तो वहां पे देखा गया कि जो bacteria है वो डेवलप नहीं हो रहा है, उसका ग्रोथ नहीं हो रहा है, तो इसीलिए उसको phages of bacteria कहा गया, ठीक है। तो देखिए एक, एक जो मैंने एग्जांपल लिया है बुक से ही है कि जब सस्पेंशन, किसका सस्पेंशन था, बैक्टीरियल कॉलोनी का, उसका नाम क्या था, स्टेफिलोकोकस एल्बस। जब उसमें bacteriophage को यानी इस वायरस को या phages को इंट्रोड्यूस कराया गया, सस्पेंशन किसी सॉल्यूशन की बात हो रही है, ठीक है, और वायरस को कभी कल्चर नहीं किया जाता, इसलिए आप ध्यान से सुनिए, वायरस की ही बात हो रही है। तो वायरस जो है वो इंट्रोड्यूस कराया गया किसमें, स्टेफिलोकोकस एल्बस में, स्टेफिलोकोकस एल्बस में। तो उसके सेल को क्या किया, कौन, वायरस डैमेज कर दिया, लाइसिस कर दिया, तोड़ दिया, ठीक है। तो तोड़ दिया तो भाई ये पता चला कि जो ये वायरस है वो bacterial सेल को डैमेज कर दे रहा है, तो इसीलिए bacteriophage कहला रहा है। आगे देखते हैं, ये जो bacteriophage होते हैं वो ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं। भाई किसी के ऊपर निर्भर करता है अपने न्यूट्रिशन के लिए, तो क्या कहलाता है, पैरासाइट, ठीक है। आपने, अ, जो है नाम सुन रखा होगा पैरासाइट टर्म। ऑब्लिगेट यानी पूरी तरीके से, पूरी तरीके से, तो इसलिए ऑब्लिगेट पैरासाइट है। तो bacteriophage के कुछ टाइप्स भी होते हैं, जैसे टी phages bacteria, ठीक है। टाइप्स ऑफ bacteria के बारे में टी phages हो गया, ए वायरुलेंट phages हो गया, वायरुलेंट phages हो गया। तो टी phages, वायरुलेंट, ए वायरुलेंट जो है, ये टाइप्स को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे।
आगे लेक्चर्स में, ठीक है। जो हैबिटाट है Bacteriophage का, यानी ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो Bacteriophage कहाँ पाया जाता है उसके अनुसार कुछ जो है, यानी किस सेल पे पाया जाता है, किस ऑर्गेनिज्म पाया जाता है। तो देखिए एक्टिनोफेजेस, एक्टिनोफेजेस जो है वो एक्टिनोमाइसिटीज में जो है phages पाए जाते हैं। साइनोफेजेस आपको ब्लू ग्रीन एल्गी बीजीए, साइनोफेजेस कहाँ पाए जाते हैं, साइनोबैक्टीरिया में। तो साइनोबैक्टीरियल के सेल पे ये पाए जाते हैं, तो इसलिए इसका नाम दिया गया साइनोफेजेस, ठीक है। स्ट्रक्चर की बात करें तो जो Bacteriophage है वो लगभग, या फिर अगर देखा जाए आउटर स्ट्रक्चर तो उसमें क्या होता है, हेड होता है, कॉलर होता है, यानी ये सीथ कवरिंग भी होता है इसमें, और टेल होता है। तो हेड, कॉलर, टेल, ये इसका बेसिक स्ट्रक्चर है Bacteriophage का। आगे अगर देखें तो ये जो हेड है ये polyhedral हेड होता है, ठीक है, polyhedral है, ठीक है। और इसके बीच में क्या होता है, न्यूक्लिक एसिड भरा रहता है। और न्यूक्लिक एसिड कौन सा होता है, वो वो होता है DNA as a nucleic acid होता है, ठीक है। आपको वायरस पढ़ाऊंगा तो पता चलेगा कि हर एक वायरस में या तो डीएनए होगा या तो आरएनए होगा, डीएनए आरएनए दोनों एक साथ नहीं पाए जाते हैं। तो ये क्या है, वायरस ही है, Bacteriophage है, क्या है Bacteriophage का क्या स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो इसमें ये जो बीच में भरा हुआ है इसे हम लोग कहते हैं डीएनए, ठीक है। और इसके जो ये ब्लू कलर का आप देख रहे हैं ये क्या है, प्रोटीन कोट है, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं capsid, ठीक है, capsid है। तो इसका जो स्ट्रक्चर है जनरल क्या है, हेड है और यहाँ पे कॉलर है और ये टेल है। कुछ इस तरीके का Bacteriophage दिखता है, ठीक है। Bacteriophage कैसा दिखता है, कुछ इस तरीके का। तो देखिए इसमें जो ये है ये क्या है, जेनेटिक मटेरियल है जिसे डीएनए कहा गया। और यहाँ पे कुछ प्लेट लाइक स्ट्रक्चर है जिसे कहा जाता है एंड प्लेट। तो हेड, कॉलर, टेल फाइबर, ये जो टेल की जो नीचे निकला हुआ है टेल की तरह, और बड़े पतले पतले फाइबर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, तो इसीलिए टेल फाइबर दिया गया और इसको हेड कहा गया, ठीक है। तो end plate, tail fibre, collar, head और डीएनए और प्रोटीन। जो viruses होते हैं वो केवल डीएनए और प्रोटीन के ही बने होते हैं, ये आपको मैं बता दूं, ठीक है। उनमें सेलुलर स्ट्रक्चर नहीं होता है, इसको दिमाग में बैठा लीजिए। वायरस के पास प्योर सेलुलर स्ट्रक्चर नहीं होता है, यानी इसके पास हम ऐसे भी कह सकते हैं कि वायरस को इसीलिए नॉन लिविंग कहा जाता है होस्ट के बाहर जब रहता है तो। क्यों? क्योंकि उसमें सेलुलर स्ट्रक्चर नहीं है। और सेल होने के लिए मैंने बताया था आपको, अगर अगर उस वीडियो को देखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा कि सेल होने के लिए प्रॉपर्टी क्या होती है, लिविंग होने के लिए क्या प्रॉपर्टी होती है, उन सभी के बारे में मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा।
तो Bacteriophage जो, अब देखिए जो Bacteriophage है वो कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, तो मैं आपको बताऊं Bacteriophage किसमें पाए जा रहे हैं, viruses जो इन्फेक्शन कर रहे हैं bacterial cell में। तो bacteria जहां जहां होंगे वहां वहां Bacteriophage पाए जाएंगे, जहां bacteria वहां Bacteriophage, जहां bacteria वहां Bacteriophage, आपको याद करना होगा, ठीक है। तो bacteriophages are abundant in soil, sewage water, fruits and all such habitats where bacteria can survive. बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, Bacteriophage वहां पाए जाएंगे जहां पे bacteria है। क्यों? क्योंकि भाई bacterial cell के ही अंदर तो वायरस का इन्फेक्शन हो रहा है जिसे हम Bacteriophage कह रहे हैं। तो जहां पे bacteria वहां पे Bacteriophage, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, और कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो और हमने यहाँ भी देख लिया था एक्टिनोफेजेस जो एक्टिनोमाइसिटीज में, साइनोफेजेस जो कि साइनोबैक्टीरिया में पाए जा रहे थे। एक होता है जाइमोफेजेस, ठीक है, जाइमोफेजेस जो कि यीस्ट वगैरह में पाया जाता है, ठीक है। और आगे क्या है, क्या हमारे बॉडी के अंदर भी पाया जाता है, तो देखते हैं ह्यूमन बींग्स के इंटेस्टाइनल कंटेंट्स में भी, क्योंकि हमारे बॉडी में भी bacteria पाया जाता है भाई, गुड bacteria बैड bacteria के बारे में आपने पढ़ रखा होगा, नहीं तो आपको प्लेलिस्ट में लेक्चर मिल जाएगा, ठीक है। तो और कहाँ पाया जाता है, यूरिन में, ब्लड में, स्पुटम में, सलाइवा, ठीक है, इन सभी जगहों पे ह्यूमन के केस में ये सभी जगहों पे भी ये Bacteriophage पाए जाते हैं, ठीक है। आगे है Twort D'Herelle phenomenon. Twort D'Herelle phenomena क्या होता है हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए जो bacteria है उसके सेल पे जब वायरस इन्फेक्शन काज करता है तो रेप्लिकेशन का प्रोसेस दो तरीके से होता है। जी हाँ, रेप्लिकेशन का प्रोसेस Bacteriophage का दो तरीके का होता है। तो इसके बारे में हम लोग आने वाले वीडियोस में पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पर जो फिनोमेना ये कह रहा है कि bacteria के सेल में जो वायरस है वो अपने आप को कैसे ट्रांसमिट करेगा, कैसे फैलाएगा, स्प्रेड आउट कैसे होगा, ठीक है, तो रेप्लिकेशन कैसे होगा, तो वो फिनोमेना जो है वो दोनों साइंटिस्टों के द्वारा जो है स्टडी किया गया था कि इनके ट्रांसमिशन में कैसे होगा। तो इसीलिए इस फिनोमेना को कहा जाता है ट्वार्ट डेरल फिनोमेना, जो कि कहा, जो कि इसको और नाम से जाना जाता है जिसका नाम है transmissible lysis of bacteria, transmissible lysis of bacteria, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने बात किया Bacteriophage के बारे में।
तो viruses जो हैं जो कि bacterial सेल को डैमेज किए तो वो क्या कहलाएं, bacteriophage. आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए लेक्चर के साथ। और bacteriophage बहुत ही इंपॉर्टेंट है, चलते चलते मैं आपको फिर से कह रहा हूँ कि bacteriophage आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पढ़ना ही पढ़ना है। और आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे इसके स्ट्रक्चर के बारे में, डिटेल स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस करेंगे और टाइप्स के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, थैंक यू।